नमस्कार, मैं हूं प्रभाकर मणि तिवारी। आप देख रहे हैं मेरा खास कार्यक्रम politicswithprabhakar। आज भी एक नई खबर जो शायद आपने अब तक देखी सुनी पढ़ी नहीं होगी। उपचुनाव बीत चुके हैं, आप जानते हैं। mamata बनर्जी रिकॉर्ड वोटों से जीत चुकी है, आप जानते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि mamata बनर्जी के विधायक के तौर पर शपथ ग्रहण को लेकर राजभवन और विधानसभा में खींचतान शुरू हो गई है। हालत यह हो गई है कि शायद mamata बनर्जी के शपथ ग्रहण में विधानसभा अध्यक्ष विमान बनर्जी और संसदीय कार्य मंत्री पार्थ चट्टोपाध्याय ही गैर हाजिर रहे। आखिर क्यों है ऐसा, देखिए पूरा वीडियो, मैं आपको बताऊंगा क्या कानूनी पेच है, क्यों ऐसा मामला पैदा हो गया है, क्यों ऐसी स्थिति पैदा हो गई है। आगे बढ़ने से पहले एक बार फिर आपसे अनुरोध कि अगर मेरे वीडियोज आपको जचते हैं, मेरी रिपोर्ट जचती है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें, मित्रों और परिजनों के साथ शेयर करें और घंटी का निशान भी दबा दें। साथ ही पर्यटन से संबंधित वीडियोज भी देखना न भूलें। तो आइए जानते हैं क्या है पूरा मामला और क्यों उपचुनाव के नतीजों के बाद पैदा हो गया है कानूनी अड़चन पैदा हो गई है, खींचतान क्यों हो रही है। आप जानते हैं आमतौर पर विधायक के शपथ लेने के बाद विधानसभा अध्यक्ष उसको पद की, विधायक पद की शपथ दिलाते हैं विधानसभा में। लेकिन पश्चिम बंगाल में अब मामला उल्टा हो गया है। यहाँ राज्यपाल जगदीप धनखड़ अब मुख्यमंत्री को खुद शपथ दिलाना चाहते हैं, लेकिन विधानसभा अध्यक्ष विमान बनर्जी और संसदीय कार्य मंत्री पार्थ चट्टोपाध्याय ने इस पर आपत्ति जताई है। उनको आपत्ति है। उन्होंने अपने नज़दीकी लोगों से कहा है कि अगर राजभवन में शपथ ग्रहण समारोह का आयोजन हुआ तो वे उसमें शिरकत नहीं करेंगे। इसलिए फिलहाल मुख्यमंत्री के शपथ ग्रहण की तारीख भी अभी तय नहीं हो सकी है इसी खींचतान की वजह से। हालांकि तृणमूल कांग्रेस के नेताओं का कहना है कि 7 अक्टूबर यानी बृहस्पतिवार को मुख्यमंत्री mamata बनर्जी शपथ ले सकती हैं। सोमवार को इस बारे में बैठक भी हुई विधानसभा में विमान बनर्जी और पार्थ चटर्जी के बीच। उसमें तृणमूल विधायक दल के मुख्य सचेतक तापस राय भी मौजूद थे। विधानसभा सूत्रों का कहना है कि बीते सप्ताह राजभवन से एक संदेश आया था विधानसभा सचिवालय में, उसमें कहा गया है <coughs> कि आगे से निर्वाचित विधायकों को शपथ दिलाएँगे राज्यपाल जगदीप धनखड़। इसमें कारण बताया गया है कि संवैधानिक तौर पर लोकसभा के मामले में सांसदों के शपथ ग्रहण की ज़िम्मेदारी राष्ट्रपति की होती है और राज्य विधानसभा के मामले में यह ज़िम्मेदारी राज्यपाल की होती है। हालाँकि अक्सर देखा गया है, ज़्यादातर मामलों में ऐसा होता है कि सांसद और विधायकों के शपथ ग्रहण का काम राष्ट्रपति या राज्यपाल अपने मनोनीत व्यक्ति को दे देते हैं। इसलिए आमतौर पर लोकसभा या राज्यसभा में निर्वाचित सदस्यों का आ, को शपथ दिलाते हैं प्रोटेम स्पीकर या विधानसभा अध्यक्ष। स्पीकर का चुनाव हो जाने के बाद लोकसभा अध्यक्ष का जिम्मा होता है नए सदस्यों को शपथ दिलाने का। विधानसभा में राज्यपाल यह जिम्मा दे देते हैं विधानसभा के अध्यक्ष को और यह अधिकार संवैधानिक रूप से हालाँकि राष्ट्रपति या राज्यपाल का है और वे ही प्रोटेम स्पीकर या लोकसभा अध्यक्ष या विधानसभा अध्यक्ष को यह अधिकार देते हैं। राजभवन के सूत्रों का कहना है कि राज्यपाल ने अब यह अधिकार वापस ले लिया है। राजभवन से विधानसभा में जो संदेश भेजा गया है, पत्र भेजा गया है, उसमें कहा गया है कि संविधान की धारा 188 के तहत राज्यपाल ने शपथ दिलाने का जो अधिकार विधानसभा अध्यक्ष को दिया था, उसे वापस लिया जा रहा है। हालाँकि दशकों से पश्चिम बंगाल में यह ज़िम्मेदारी राज्यपालों ने, तमाम राज्यपालों ने विधानसभा अध्यक्ष को ही दे रखी थी। लेकिन राज्य सरकार और ममता बनर्जी के साथ पहले दिन से ही 36 का आंकड़ा रखने वाले जगदीप धनखड़ ने अब यह अधिकार वापस लेने का फैसला किया है। इससे विधानसभा अध्यक्ष विमान बनर्जी और संसदीय कार्य मंत्री पार्थ चटर्जी नाराज़ हैं। वो नहीं चाहते कि राजभवन में ममता का शपथ ग्रहण समारोह आयोजित हो और हाल में विधानसभा अध्यक्ष और राज्यपाल के बीच भी तनातनी हो चुकी है। राज्यपाल ने विधानसभा अध्यक्ष पर विधानसभा की राज्यपाल पर आरोप लगाया है विधानसभा अध्यक्ष ने कि वो विधानसभा के कार्यवाही में हस्तक्षेप कर रहे हैं अनाधिकार। उन्होंने लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र भी भेजा था पिछले दिनों। राज्यपाल और विधानसभा अध्यक्ष के बीच पत्रों की आवाजाही हुई है, जवाब और सवाल हुए हैं।
इसलिए अब तक ये तय नहीं हो सका है कि 30 तारीख को उपचुनाव में जो विधायक जीते हैं उनका शपथ ग्रहण कहाँ होगा। और <clears throat> हालांकि विपक्ष के नेता जो हैं बीजेपी के शुभेंदु अधिकारी, उनका कहना है कि राज्यपाल ने अपनी अपने कानूनी अधिकार का इस्तेमाल किया है। हालांकि तृणमूल कांग्रेस खेमे में इससे भारी नाराजगी है, लेकिन राज्यपाल एडवोकेट रहे हैं जगदीप धनखड़, कानून और संविधान के जानकार रहे हैं, इसलिए उन्होंने जो भी किया है कानून के दायरे में संविधान के तहत मिले अधिकारों का ही इस्तेमाल किया है। अब देखना है इस खींचतान में क्या होता है, ममता कहाँ शपथ लेती हैं और उनके शपथ में विधानसभा अध्यक्ष और संसदीय कार्य मंत्री पार्थ चटर्जी आते हैं या नहीं। क्या होगा आगे मैं आपको बताता रहूंगा। फिलहाल इतना ही, धन्यवाद, नमस्कार।